दोस्तो अगर आप भारत को एक जबरदस टीम आनते हैं तो मारी इस वीडियो को लाइक जरू कीजेगा दोस्तो भारत और इंगलेंड की भीच खेले जारी टेस्ट रंखला में भारती टीम में जहां शुरुआत की दो मुकाबलों में शांदार प्रदर्शन करके दिखाया था वहीं तीसरे मुकाबले में भारती टीम की खिलाडियों ने बड़ी शर्मनाक प्रदर्शन करके दिख जिसके बाद तो भारती टीम की आलोचना पूरे विशु में हो रही थी। इसी बीच इंग्लेंड के दिग्गस ओल राउंडर खिलाडी बैंड स्टोक्स ने भारती खिलाडी उपे लेकर एक ऐसा बयान दे डाला जिसको सुनने के बाद तो आपके भी होच उड़ जाएंगे तो चली आपको बताते हैं ऐसा क्या खा बैंड स्टोक्स ने अपने बयान में लेकिन उसे फिले आप सबी को क्या लगता है भारत और इंग्लेंड में से कौन जवरदस टीम है नीचे कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट करके ज़रूर बताईएगा दोस्तो भारत और इंग्लेंड के बीच खेली जा रही पांच मुकाबलों की टेस्ट श्रंखला में अब तक तीन मुकाबले खेली जा चुके हैं और दोनों टीम एक-एक मुकाबला जीत कर श्रंखला में बराबरी कर रखी है भारती टीम ने श्रंखला में जहां पहले पूरे विश्व में हो रही थी। दोस्तों इसे बीच इंगलेंड की जबरदस ओल राउंडर खिलाडी बैंड स्टोक्स ने एक इंटेवी के दोराने के ऐसा बयान दे डाला जिसको सुनने के बाद तो भारत का हरे एक प्रिशन सक उनसे रूठा हुआ नजर आ रहा है। जिसको देखकर भारती टीम का हरे एक बलेबाज हैरान रह गया होगा। भारती टीम का इतना बुरा हाल तब है जब वो इंगलेंड की टीम में मौजूद नहीं है। अगर वो खुद इंगलेंड की टीम में मौजूद होते तो भारती टीम करने जाने कितना बुरा हाल हो इसकी कलपना तो भारत का कोई भी खिलाडी नहीं कर सकता भारती टीम बाकी के मुकाबलों में इतनी निराशा जनक पदरशन करके दिखाएंगे इस बात का उन्हें पूरा विश्वास है और इस रंखला में इंगलेंड की टीम चार एक से जीतेगी भारती टीम का रविया मुकाबले के दोरान मैदन पर इतना खराब देखने को मिल रहा है जिसे देखकर उन्हें काफी ज़्यादा गुसा भी आया और निराशा जनक भी लगा भारती टीम के खिलाडी सिर्फ बातों से इंगलेंड की टीम का सामना कर सकते हैं खेल के तुलना में अभी भारती टीम के खिलाडी इंगलेंड से काफी ज़्यादा पीछे हैं